हलो दोस्तो वेलकम बैक टो मैं चैनल दोस्तो आज हम एक्स्प्लेइन करने जा रहे हैं 2007 में आई एक रोमांस कॉमेडी मुवी को जिसका नाम है वर्जिन टेटरी तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं मुवी के शुरूआत होती है और हम लोरेंजो नाम के एक लड़के को देखते हैं जो जर्बीनो नाम के एक आदमी से बच कर भाग रहा था लोरेंजो यहां किसी तरह से जर्बीनो से बच कर भाग जाता है लेकिन जर्बीनो अपने आदमियों से लोरेंजो को कैसे भी करके उ लिए कहता है हम देखते हैं कि लोरेंजो अपने दोस्त के पास आता है लोरेंजो के दोस्त इसे शहर से बाहर जाने के लिए कहते हैं ताकि जरबीनों के आदमी इसे ढूनना पाए लोरेंजो भी अपने दोस्त की बात मानता है और ये घोड़े पर बैठ कर यहां से चला जात इसके बाद हम पैम्पीनिया नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि यहाँ पर रो रही थी क्यूंकि कुछ दिन पहले ही पैम्पीनिया के माता-पिता प्लेग बिमारी की वजह से मर गए थे पैम्पीनिया यहाँ पर रो ही रही थी कि तभी यहाँ पर जर्बीना आता है ज कुछ दिनों में रस्या का राजा जर्जेस्की यहां पर आने वाला है और यह उससे ही अपनी शादी करेगी यह कहकर पेंपिनिया यहां से जाने लगती है कि तभी जर्बीनो इससे कहता है कि तुम्हारे फादर ने मुझसे धेर सारे पैसे लिये थे इसलिए उनके मरने के ब साथ में शादी करनी पड़ेगी इसके बाद हम लोरेंजो को देखते हैं जिसके पीछे जर्बीनों के आदमी पड़े थे लोरेंजो यहां एक आदमी से मिलता है जो की एक डेड़ बोडी को लेकर यहां से चार हाथ था लोरेंजो इस आदमी से उस मरे हुए आदमी के बार जाता है। लोरेंजो जर्बीनों के आदमी उसे बचने के लिए एक पेड़ पर चड़ जाता है। लेकिन हम देखते हैं कि लोरेंजो को अब होश आ गया था लेकिन ये जान बूच कर बेहोश होने का नाटक करता है। चर्च का काम कर सके। सीनियर लोरेंजो को यहां काम पर रख लेते हैं। इसके बाद हम लोरेंजो को देखते हैं जो की नहा रहा था कि तभी दो नन इसके पास आती है। यह दोनों लोरेंजो के साथ यहां नहाने लगते हैं। लोरेंजो भी यहां गूंगा बहरा बनने का पूरा फायदा उठाता है। और यह इन दोनों के साथ यहां पर खपागप्पी करता है। इसके बाद हम पेंपिनिया को देखते हैं जो जरबीनों से अपना पीछा छुडाने के लिए यह एक चर्च में आती है। और यह वहीं चर्च होता है जिसमें लोरेंजो गूंगा बहरा बन कर काम कर रहा था। दोनन जब पेंपिनिया को कपड़े पहना रही थी तब पेंपिनिया यहां लोरेंजो को देखती है। पेंपिनिया इनसे लोरेंजो के बारे में पूछती है तब यह नन इसे बताती है कि वो यहां का माली है जो चर्च की देखभाल करता है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो एक गुंगा बहरा है जिसकी वजह से वो सुन और बोल नहीं सकता कुछ समय बाद लोरेंजो को एक नन बुलाती है इसलिए लोरेंजो उस नन के साथ जाडियों में जाता है लोरेंजो उस नन के साथ जाडियों में खपागप करने लगता है लोरेंजो घपागप कर ही रहा था कि तब ही पैमपेनिया यहाँ पर आ जाती है जो ये सब देख लेती है ये देख पैमपेनिया को काफी जलन महसूस होती है क्योंकि ये खुद लोरेंजो को पसंद करने लगी थी इसके बाद हम रश्या के राजा जर्जेस्की को देखते हैं जो कि पैमपेनिया के राजमहल में आता है लेकिन जर्बीनो जर्जेस्की से कहता है कि पैमपेनिया ने भाग कर अपनी शादी कर ली है ये सुनकर जर्जेस्की को काफी पुरा लगता है और ये यहां से अपने शहर के लिए निकल जाता है लेकिन रास्ते में एक आदमी जर्जेस्की को रोकता है और कहता है कि पेंपेनिया कई दिनों से इसका दूसरे शहर में इंतिजार कर रही है ये सुनकर चरजस्की अपने आदमियों के साथ उस शहर में जाने के लिए निगल जाता है इसके बाद हम लोरेंजो को देखते हैं जिसके पास दो नन खाना लेकर आती है क्योंकि अब इन्हें भी पता चल गया था कि लोरेंजो सभी नन के साथ में खपागप कर रहा था इसलिए ये दोनों भी लोरेंजो के साथ खपागप करना चाहती थी लोरेंजो भी इनके बाद खुशी-खुशी से मान लेता है और ये इनके साथ यहीं पर घपागप करता है इसके बाद हम पेंपेनिया को देखते हैं जो लोरेंजो की तरफ अट्राक्ट हो रही थी क्योंकि इसे अब लोरेंजो से प्यार जो हो गया था एक दिन पेंपेनिया लोरेंजो को गाना गाते हुए देख लेती है और ये जान जाती है कि लोरेंजो गूंगा बहरन नहीं है एक दिन पेंपेनिया अकेले लोरेंजो के पास आती है पेंपेनिया यहां लोरेंजो के पास आकर उसकी आखों पर पट्टी बान देती है पट्टी बान कर पेंपेनिया यहां अपना नकाब उठाकर कहती है कि यह इससे प्यार करती है और इसकी वजह से यह इसके साथ शादी भी करना चाहती है पेमपेनिया यहां लोरेंजो को एक किस करके चली जाती है ये किस लोरेंजो को काफी अच्छा लगता है लेकिन उसकी आखों पर पट्टी बन दी थी इसलिए वो देख नहीं पाता कि ये लड़की आखिर थी कौन अगले दिन पेमपेनिया अपनी सीनियर को बता देती है कि इनके यहां जो माली काम कर रहा है वो गोंगा बहरा नहीं बलकि वो सुन और बोल सकता है तरसल पेमपेनिया यहां सीनियर को सच इसलिए बताती है ताकि लोरेंजो अब किसी के साथ घपागप ना करे इस बात से सीनियर लोरेंजो के ऊपर काफी गुस्सा होती है इसलिए ये लोरेंजो को लात मार कर चर्ट सिर्फ बहार निकाल देती है हम देखते हैं कि पैमपेनिया अपने राज महल में वापस जा रही थी कि तब ही लोरेंजो इसे अपने साथ लेकर चलने के लिए कहता है अब पैमपेनिया तो पहले से ही लोरेंजो को पसंद करती थी इसलिए ये लोरेंजो को अपने साथ अपने घर्ट पर लेकर आती है इसके बाद हम जरजेस्की को देखते हैं जो कि पैमपेनिया को ढून रहा था जरजेस्की यहां एक लड़की को देखता है ये लड़की जरजेस्की को देखते ही उसके उपर लट्टू होने लगती है जरजेस्की इससे पूछता है कि क्या तुम पेंपेनिया को जानती हो तो ये लड़की यहां छूट बोलती है और कहती है कि यही तो है पेंपेनिया ये सुनकर जरजेस्की इससे कहता है कि तुम्हारे फादर ने मेरी शादी तुम्हारे साथ में तै की थी इसलिए मैं तुमसे शादी करने आया हूँ दरसल जरजेस्की ने Pampenya को पहले कभी भी नहीं देखा था इसलिए ये इस लड़की को ही Pampenya मान लेता है दूसरी तरफ हम असली वाली Pampenya को देखते हैं जो लोरेंजो को ले कर अपने घर पहुँच कई थी बातों ही बातों में लोरेंजो पेमपेनिया से कहता है कि ये जिस चर्च में काम करता था इसे वहां की एक लड़की से प्यार हो गया था लेकिन उस लड़की ने इसकी आखों पर पट्टी बांग कर इसे किस किया था इसलिए ये उसका चेहरा नहीं देख पाया पेमपेनिया समझ जाती है कि लोरेंजो इससे सच में प्यार करता है पेमपेनिया लोरेंजो को बताने जा रही थी कि यहीं वो लड़की है जिसने इसे उस दिन किस किया था पेमपेनिया यहां पर कुछ बताती कि उससे पहले ही यहां पर जर्बीनो आ जाता है जर्बीनो आती है और ये जर्बीनों से कहती है कि अगर इसने लोरेंजों को मारा तो ये इससे कभी भी शादी नहीं करेगी ये सुनकर जर्बीनों लोरेंजों को नहीं मारता और ये लोरेंजों को पकड़ कर इसे कैद काने में ढाल देता है अगले दिन पेंपीनिया जर्बीनों से कहत कि जब तक ये लॉरेंजो को आजाद नहीं करेगा तब तक ये इससे शादी नहीं करेगी अब ना जाकर भी जर्बीनो लॉरेंजो को छोड़ देता है। कि जर्बीनो पेंपेनिया के साथ जबरदस्ती शादी कर रहा था। हम देखते हैं कि यहाँ पर जर्जैसकी भी आ जाता है जिसके पास गन होती है। गन देखकर जर्बीनो इससे डर कर भागने लगता है। अब लॉरेंजो भी यहाँ पर आ चुका था। इसलिए ये जर्ब पेंपेनिया यहाँ पर आती है जो जर्जैसकी से कहती है कि वो इससे शादी नहीं कर सकती। क्योंकि ये लॉरेंजो से प्यार करती है। जर्जैसकी जब पेंपेनिया का चेहरा देखता है तब वो कहता है कि तुम पेंपेनिया नहीं हो क्योंकि मैंने उसे देखा है। हम देखते हैं पेंपेनिया लोरेंजो के पास आती है और इसे अपने साथ शादी के लिए कहती है लेकिन लोरेंजो कहता है ये इससे शादी नहीं कर सकता क्यूंकि ये किसी और से प्यार करता है ये सुनकर पेंपेनिया कहती है कि ठीक है तुम उसी से शादी करना लेकिन तु मुझे यहाँ पर एक बार किस करके जाओ लोरेंजो यहाँ ना जाकर भी पेंपेनिया को किस करता है पेंपेनिया को किस करने की वजह से लोरेंजो को पता चल जाता है कि पेंपेनिया ही वो लड़की है जिसने इसे चर्च में इसकी आखों पर पट्टी बान कर इसकी साथ में किस किया था ये जानकर लोरेंजो काफी खुश होता है इसी के साथ ये मूवी यही पर खत्म हो जाती है थांक्स पर वाचिए